इस वर्ष स्री किष्ण जनम अश्टमी को अदभुत योग बन रहा है इसे जैनती के नाम से जाना जाता है भगवान स्री किष्ण के जनम के समय यदि अश्टमी के साथ साथ रोहिणी नक्षत्र भी मिल जाए तो उसे जैनती कहा जाता है ऐसा सास्त्र बचन है आज किस वीडियो में हम जानेंगे कि इस वर्ष स्रीकिष्ण जन्माष्टमी कब पड़ रही है ब्रत का सुब महुर्त किस दिन रहेगा पारण किस दिन होगा बैशनो जन स्मार्त जन कब इसका ब्रत करेंगे तथा इस दिन हमें क्या क्या कारी करने चाहिए और स्रीकिष्ण जन्माष्टमी का ब्रत करने से क्या फल प्राप्त होता है वीडियो को पूरा देखिएगा चैनल पर दी आप नए हैं तो सब्सकाइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर आन कर लें आईए इस वीडियो का सुभारंब करते हैं भाद्रपद किष्ण पक्च की अष्टमी को भगवान स्रीकिष्ण का प्रादुर भाव हुआ था इसलिए इसे स्रीकिष्ण जन्माष्टमी के रूप में मनाया जाता है इस दिन भगवान स्री किष्ण के निमित ब्रत उपवास करके उनका जन्मोस्व मनाया जाता है स्री किष्ण जन्माष्टमी का ब्रत सभी को अवस्य करना चाहिए सकंद पुराण में कहा गया है एनकुरवंति जाननतहा कृष्ण जनमाश्टमी ब्रतम ते भवंति नराप प्राग्यो ब्याला ब्याग्रा शिकानने जो लोग स्री कृष्ण जनमाश्टमी का ब्रत नहीं करते वह बन में सर्प और ब्याग्र होते हैं इसी तरह का वाक्य महिलाओं के लिए भी कहा गया है बर्षे बर्षे तु या नारी कृष्ण जनमाश्टमी ब्रतम ना करोति महाप्राग्यो ब्याली भवतिकानने अर्थात प्रतेक बर्ष में जो नारी इस ब्रत को नहीं करती वह बन में सर्पिनी होती है कहने का तातपर या है कि स्रीकिष्ण जनमाश्टमी का व्रत पूरुस तथा महिला दोनों को समान रूप से अवश्य करना चाहिए और यदिवा जैन्ती संग्यक हो तब तो अवश्य ही करना चाहिए जैन्ती संग्या के विशे में कहा गया है अगन पुरान में कहा गया है कि स्रीकिष्ण जनमाश्टमी में यदि एक कला भी रोहिनी नक्षत्र प्राप्त हो जाए तो उसे जैन्ती कहते हैं अर्थात उसे स्रीकिष्ण जैन्ती कहा जाता है और यतन करके उसका ब्रत अवश्य करना चाहिए विष्ण रहस में भी बतलाया गया है अश्टमी कृष्ण पक्षस्य रोहिनी रिक्ष संजुता भवेत प्रवश्ट पदे मासी जैन्ती नाम साच्मृता यदि भाद्र पद कृष्ण पक्ष की अश्टमी रोहिनी नक्षत्र से युक्त हो तो उसे जैन्ती कहा जाता है और सभी को इसका ब्रत अवश्ट करना चाहिए सकंध पुरान में कहा गया है सिध्यन्त सरवकारियानी कृते जन्माश्टमी ब्रतम अर्थात जो मनुस्य स्रीकृष्ण जन्माश्टमी का ब्रत करते हैं यों कराते हैं उनके यहां निरंतर लक्ष्मी स्थिर रोप से निवास करती हैं और इस ब्रत को करने से सभी कारी सिद्ध हो जाते हैं और यदि जैनती संग्यक ब्रत हो तो वह महाजप मुक्ति धर्म अर्थ काम मोक्ष चारो पुरुशार्थ के साथ साथ वांचित फल को देने वाला होता है विश्ण धर्म में कहा गया है रोहिन्या मर्धरात्रे चा यदा कृष्णा अश्टमी भवेत तस्या मभ्यर चनम शौरे रहंति पापम त्रिजन मजम अर्थात आधी रात के समय रोहिनी नक्षत्र में यदि अश्टमी हो जाए तो उसमें स्रीकृष्ण का पूजन करने से त दीन जन्म के पाप नश्ट हो जाते हैं तो मित्रों इस वर्ष दोहजार तेईस में अर्धरात्र में अश्टमी और रोहिनी दोनों प्राप्त हो रहे हैं और यहां जैन्ती संग्यक ब्रत रहेगा जिसे सभी को प्रयत्न पूर्वक अवस्च्र करना चाहिए आए इस महुर्त जान लेते हैं भाद्रपद कृष्ण पक्ष वर्षा रितु दीनांक 6 सितंबर 2023 दिन बुद्धवार को स्रीकृष्ण जन्माष्टमी जैन्ती का वरत किया जाएगा इस दिन शाम 7 बजकर 58 मिनट तक सब्तमी रहेगी उसके बाद अश्टमी तिथि प्रारंभ होग कृति का नक्षत्र दिन में 2 बजकर 31 मिनट तक रहेगा तदु पुरांत रोहिनी नक्षत्र प्रारंभ होगा और धरात्र में रोहिनी नक्षत्र तथा अश्टमी तिति और दिन बुद्धवार भी प्राप्त रहेगा इसलिए इस दिन सभी ग्रिहस्त जन स्मार्थ जन स्र गोकुल में तथा बैश्णों संप्रदाय के अनुवाई जन दीनांक 7 सितंबर को जनमाश्टमी का ब्रत करेंगे 7 सितंबर को सायम 7 बज कर 52 मिनट तक अश्टमी तिति रहेगी तथा दिन में 3 बज कर 7 मिनट तक रोहनी नक्षत रहेगा तो इस दिन उदय ब्यापनी अश्टमी और रोहनी होने से यह ब्रत किया जाएगा परंतु और धरात्र में ना तो अश्टमी रहेगी और ना ही रोहनी नक्षत रहेगा इसलिए सभी समार्त जनों को ग्रिहस्त जनों को 6 सितंबर को ही अश्टमी का ब्रत करना चाहिए ब्रत का पारण तिथ के अंत में अथवा उत्सो के अंत में करना चाहिए उत्सो का अंत साथ सितंबर को सुबह हो जाएगा इसलिए पारण साथ सितंबर को सुबह कर सकते हैं कहा गया है समार्ता अनाम दुतिय दिने अश्टम्याम यामत दोयाधिक सत्वेपी प्राताहकालियव पारणोक्ता तिध्यंते तिधिभानतेवा पारणा यत्र चोधिता यामत द्वयोर्धगा मिन्याम प्रात रेवही पारणम अर्थाद दुती ये दिन दो याम से अधिक तिति होने पर प्राता काल ही पारण कर लेना चाहिए इसलिए जो लोग च्छा सितंबर को जन्मा अश्टमी का व्रत करेंगे वह व्रत का पारण साथ सितंबर को प्राता काल ही करेंगे अश्टमी तितिको नदी यादि में प्राता का लश्णान करें घर में पवित्र स्थान पर भगवती देवकी का सूति ग्रह निर्माण करें ब्रत का संकल्प करें सूतिका ग्रह के मद्ध में भगवान स्री किष्ण की प्रतिमा का स्थापन करें प्रतिमा आठ प्रकार की कही गई है सोने चादी ताबा पीतल मिट्टी लकडी मड़ी अत्वा बिभिन रंगों से बनाई हुई बतलाई गई है सूती ग्री के मद्ध में पलंग पर भगवती देवकी की अस्थापना करें उन्हें कपड़े से ढखकर रखें तथा उनके समीप ही बाल रूप स्री किष्ण भगवान की अस्थापना करनी चाहिए बसुदेव की कश्चप रूप में देवकी की अधित रूप में बलदेव जी की सेश रूप में यसोदा की छित रूप में नंद की दक्ष प्रजापती के रूप में गर्ग जी का ब्रह्मा जी के रूप में आवाहन करें गो गोप गो पिकाएं बचणे यमुना कालिय ना इन सभी का वाहन पूजन करें भगवती लक्षमी राधा आदिका भी अस्थापना योम पूजा करना चाहिए इन सभी का शोड़ सोबचार पूजा करके ब्रत धारन करें तथा अर्धरात्र के समय भगवान के प्राकट का उतसो मनाएं जागरन करें इस तरह स्रीकृष्ण ज जैस्रीकृष्ण अवस्य लिखिएगा प्रामाणिक ब्रत परवत्यों हार जोंतिस वास्तु तथा ग्रहबाधा निवान संबंधी जानकारियों के लिए बने रहें हमारे साथ नमस्कार जैविश्वनात